दुकानों पे रावों पे रस्टोरेंट अपनी पहचान बताने में कोई दिक्कत नहीं है तो रह्मान को क्यों दिक्कत होरी चाहिए तो अपने नाम पर तो सब को बोरो होता है तो नाम छिपाने की कोई ज़रूरत नहीं है अपने कारियों को शुद्धता और प्लामानिक्ता से करने के अवश्रता है यदि हमारे कारियों में शुद्धता और पवित्रता है तो हमारा नाम चाहिए हिंदु है सब भारतवाश है और सब को अपने बार्वा गण कर रहे हैं हैं मुझे जा उपार्भिन गणा कर रहे हैंस Ultra 2020 यसस वंग होने पर आपने सब से मट भीड़े आपार्व कह मैं विरोध और समर्थन के पीछे लोगों के राजनेतिक मनसुभे हैं विरोध तो लोग मोदी जी का भी कर रहे हैं कि मोदी जी समिदान के लिए खत्रा हैं लोग तंत्रे के लिए खत्रा हैं मोदी जी OBC के लिए खत्रा हैं मोदी जी दलीतु मुसल्मानों के लिए खत्रा हैं और फिर उनके प्रती पुरे देश में एक घ्रणा और नफरत का माहूल तयार करके के देवतुले देश के प्रधान मंत्री को ही लोग मारने के लिए खड़े हो जाएं जैसे ट्रम के प्रत का भाव किसी भी रूप में देश के प्रधान मंत्री के प्रती हो हिंदू के प्रती हो या किसी और वर्ग जाती समुहूं के प्रती हो यह किसी भी तरह से मान्य नहीं है ना भारत की सनात्र संस्कृति ना भारत की संस्कार है भारत की सनात्र संस्कृति अहिंसा प्रे द्वारे जूठ कहा वे तेरे द्वारे तेरे लिए सब एक समान कोई हिंदु ना कोई मुसलमान सारा जग तेरी संतान सब को सनमति दे भगवान मंदिर बन रहा है उसको लेकर संतों काथी विरोध है क्या ऐसा होना चाहिए कि प्रतिशिक मंदिरों के कोपी बननी चाहिए निके जो हमारे देवस्थान जो हमारे बड़े तीर्थ है उनका कोई विकल्प हो नहीं सकता बाकी हमारे ग्राम देता कुल देता क्षित्र देता तिर्थ देता इष्ट देता भिन्न भिन्न है 33 कोटी का अर्थ 33 प्रकार के भी है 33 को करोड भी उसका अर्थ करता है हमारे इष्ट हमारे देवी देता अनेक है और परात प्रब्रम एक है इश्वर एक है इस सब अनेकता में एकता का सूत्र हमने देखा है हाँ ये सब्ते है कि अब कोई हरिद्वार धाम को नया बना दे कि हमने नया हरिद्वार बना दिया है हमने नई काशि बना दिया है हमने नया मुथरा ब्रंदावन बना दिया है तो जो भगवान के द्वारा बनाईवे धाम है उनको को इंसान नहीं बना है। पुर्जी इन भी धामों को लेकर धामी सरकार ने एक निन्णे भी लिया है कैबीनेट ने, इनके नाम का दुरुपयोग जो करेगा। धामी सरकार ने जो चारों धामों का पेटेंट करने का जो निणे लिया है वह प्रसंसनी है यह अच्छी बात